दोस्तों, अगर आपको Paytm wallet में कैशबैक मिला है या फिर आपका कोई दोस्त भेजा है और Paytm wallet में आपका बैलेंस पड़ा हुआ है और आप चाहते हैं Paytm wallet का जो बैलेंस है डायरेक्टली बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करने के लिए विदाउट एनी चार्जेस, कोई भी चार्जेस नहीं लगेगा, इस वीडियो में मैं दिखाने वाला हूं स्टेप बाय स्टेप। एंड तक आप जरूर देखते रहिए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और वीडियो अगर थोड़ा बहुत अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक भी कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, Paytm wallet से बैंक अकाउंट में बैलेंस ट्रांसफ़र करने के लिए सबसे पहले आपके फ़ोन से पेटीएम को अपडेट कर लीजिए। गूगल प्ले स्टोर पर जाएंगे और यहाँ पे सर्च करेंगे पेटीएम और यहाँ पे अपडेट कर लीजिए जो भी लेटेस्ट वर्जन है। और लेटेस्ट वर्जन यहाँ पे अपडेट होने के बाद सिंपली ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद कुछ इस तरह इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं Paytm wallet का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं अभी जो मेरा वॉलेट का बैलेंस है सिक्सटी रुपीज़, टोटल अभी साठ रुपया है मेरे वॉलेट में। और मैं चाहता हूँ इसको ट्रांसफ़र करने के लिए बैंक अकाउंट में, तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा ट्रांसफ़र टू बैंक का एक ऑप्शन, पे की साइड में आपको दिख जाएगा। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे ट्रांसफ़र टू बैंक के ऊपर और यहाँ पे आप देख सकते हैं send money from wallet to bank, नीचे की तरफ है अमाउंट का ऑप्शन। यहाँ पे जितने भी अमाउंट आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं वॉलेट टू बैंक यहाँ पे डाल देना है। अगर दस रुपया डालेंगे तो ट्रांसफ़र नहीं होगा। यहाँ पे दस रुपया डाल के करता हूँ प्रोसीड। आप देख सकते हैं please enter an amount between twenty and twenty five thousand, बीस से लेकर पच्चीस हज़ार तक मैक्सिमम यहाँ पे हो सकता है ट्रांसफ़र। तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ बीस रुपया और यहाँ पे करता हूँ प्रोसीड के ऊपर क्लिक। जितने भी अमाउंट आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं वही अमाउंट डालना है। इसके बाद आप देख सकते हैं select a saved bank account, यहाँ पे बैंक अकाउंट डालना है जिस बैंक अकाउंट में आपका वॉलेट का जो बैलेंस है आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। ऑलरेडी मैंने यहाँ पे बैंक अकाउंट ऐड करके रखा है, यहाँ पे देख सकते हैं न्यू बैंक अकाउंट ऐड करने के लिए यहाँ पे क्लिक करना है ऐड न्यू के ऊपर। और ऐड न्यू के ऊपर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं एंटर अकाउंट नंबर, आपका जो बैंक अकाउंट नंबर है डालना है। इसके बाद I F S C code डालना है, बैंक का जो I F S C code है। इसके बाद account holder name, bank passbook में जो नेम है सेम यहाँ पे डाल देना है। और डालने के बाद सिंपली करेंगे प्रोसीड के ऊपर क्लिक। तो चलिए यहाँ पे मेरा ऑलरेडी बैंक अकाउंट ऐड कर लिया मैं और यहाँ पे करता हूँ बैंक अकाउंट के ऊपर क्लिक। और क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह इंटरफेस आ जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं सेंडिंग मनी फ्रॉम वॉलेट और नीचे की तरफ आपका बैंक डिटेल्स दिखाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं amount to be send twenty, charges zero percent, यहाँ पे कोई भी एक्स्ट्रा चार्जेस आपको नहीं देना पड़ेगा। टोटल पेएबल जो अमाउंट है ट्वेंटी रुपीज़, मतलब जितने भी अमाउंट आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं सिर्फ वही अमाउंट आपका कटेगा, कोई एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं लगेगा। तो यहाँ पे सिंपली नीचे की तरफ करेंगे प्रोसीड के ऊपर क्लिक।
और प्रोसीड के ऊपर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं money send to bank successfully, यहाँ पे ट्वेंटी रुपीज़ सक्सेसफुली सेंड हो चुका है हमारे बैंक अकाउंट में। तो चलिए इसका जो स्टेटस है कैसे चेक करना है दिखा देता हूँ। यहाँ पे बैक में आएंगे और नीचे की तरफ आपको एक ऑप्शन मिलेगा पासबुक का, आप देख सकते हैं पासबुक, इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर क्लिक करने के बाद नीचे की तरफ आप देख सकते हैं माइनस ट्वेंटी रुपीज़ दिखा रहा है, मतलब यहाँ से हमारा ट्वेंटी रुपीज़ कट चुका है। और अभी जो वॉलेट बैलेंस है फोर्टी रुपीज़, सिक्सटी रुपीज़ था, साठ रुपया था, अभी हो चुका है चालीस रुपया और यहाँ पे बीस रुपया कट के हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो चुका है। दोस्तों आपको दिखा दिया किस तरीके से आप Paytm wallet का बैलेंस डायरेक्टली बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं विदाउट एनी चार्जेस। इस वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।